बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, I am Mohammad Usman Ali, your mathematics teacher. Students, आज हम सेकंड चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं और इसमें हम सीखेंगे कि डेरिवेटिव्स क्या होते हैं और डिफरेंशिएशन क्या होती है। आइए स्टार्ट करते हैं। जी स्टूडेंट्स, प्रीवियस क्लासेस में हम पढ़ के आए हैं what are the dependent and independent variable. यहाँ पे हम उसको रिकॉल कर लेते हैं। देखिए, ये हमारे पास एक फंक्शन है a is equals to pi r square. इसमें हमारे पास एरिया जो है वो रेडियस पे डिपेंड कर रहा है। जैसे जैसे हम रेडियस को बढ़ाते जाएंगे हमारा एरिया भी बढ़ता जाएगा सर्कल का, और जैसे जैसे हम आर को कम करते जाएंगे, रेडियस को कम करेंगे, हमारा सर्कल का एरिया भी कम होता जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे कि r is the independent variable and a is dependent variable, और a किस पे डिपेंड कर रहा है, r पे डिपेंड कर रहा है। अब मैं एक और फंक्शन ले रहा हूँ y is equals to c, एक कांस्टेंट फंक्शन है। यहाँ पे मैं c को स्पेसिफाई कर लेता हूँ, y is equals to two मैं एक फंक्शन ले लेता हूँ। हम जानते हैं कि y is equals to f of x होता है, तो मैं इसको लिख लेता हूँ f of x is equals to two. Clear. अब यहाँ पे x को मैं डिफरेंट वैल्यूज पुट करता हूँ। x को वन पुट करूंगा तो आंसर टू आएगा, x को टू पुट करूंगा आंसर तब भी टू है, x को मैंने थ्री पुट किया आंसर तब भी टू है, x को मैंने फोर पुट किया आंसर तब भी टू है, x को फाइव पुट किया आंसर तब भी टू ही है, x को हंड्रेड पुट करें आंसर टू ही आएगा, x को थाउजेंड पुट करें आंसर फिर भी टू आएगा। ये हमारे पास क्या कांस्टेंट फंक्शन है। तो हर इंडिपेंडेंट वेरिएबल को पुट करने से, x हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल था, उसकी वैल्यूज जब हम पुट करते गए वन टू थ्री फोर फाइव हमने पुट की, तो हमारे पास चेंज आ रहा है कोई आंसर में? कोई चेंज नहीं आ रहा, हमारे पास आंसर सेम आ रहा है। तो यहाँ पे मैं कहूंगा कि इस फंक्शन का रेट ऑफ चेंज जो है वो जीरो है। क्लियरली मैं इसको देख सकता हूँ इजीली, ऐसा ही है। अब मैं एक और फंक्शन लेता हूँ y is equals to x या f of x is equals to x भी हम इसको कह सकते हैं। x को मैं वन पुट करूंगा y का आंसर वन आएगा, x को टू पुट करूंगा आंसर टू आएगा, x को थ्री पुट करूंगा आंसर थ्री आ जाएगा, फोर पे फोर आ जाएगा, हंड्रेड पे हंड्रेड आ जाएगा, थाउजेंड पे थाउजेंड आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो वन के बाद वन पुट करने से वन आ रहा है, टू पुट करने से टू आ रहा है, तो यहाँ पे रेट ऑफ चेंज क्या है वो सेम है, वन का रेट ऑफ चेंज आ रहा है, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव, फाइव के बाद सिक्स। तो हम कहेंगे कि इस फंक्शन में रेट ऑफ चेंज क्या है वो वन है, हम इजीली देख सकते हैं इसमें। अब हम एक और फंक्शन लेते हैं y is equals to x square. जब मैं x को वन पुट करूंगा आंसर क्या आएगा वन, टू पुट करने से फोर आंसर आ रहा है, थ्री पुट करने से नाइन आ रहा है, फोर पुट करने से सिक्सटीन आ रहा है, फाइव पुट करने से ट्वेंटी फाइव, सिक्स पुट करने से थर्टी सिक्स, सेवन पुट करने से फोर्टी नाइन आंसर आ रहा है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे एक प्रॉपर चेंज नहीं आ रहा। वन के बाद हमारा आंसर आया है फोर, फोर के बाद आंसर आया है नाइन, नाइन के बाद आंसर आया है सिक्सटीन, सिक्सटीन के बाद आंसर आया है ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूं कि रेट ऑफ चेंज क्या होगा, क्या आप मुझे आंसर कर सकते हैं क्या होगा इसका रेट ऑफ चेंज? इसी तरह के और बहुत सारे फंक्शंस हैं, y is equals to x cube plus three, y is equals to x power four plus x cube plus x square plus one. बहुत सारे फंक्शन हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं, एक्सपोनेंशियल फंक्शंस हैं, उनका रेट ऑफ चेंज कैसे फाइंड करेंगे? क्या हमारे पास कोई फॉर्मूला है इसको फाइंड करने का? तो आइए अब हम सीखते हैं कि हम इसको कैसे फाइंड करेंगे। देखें, ये मेरे पास फंक्शन है y is equals to f of x, इसमें मैं इसको मैं कह लेता हूँ इक्वेशन नंबर वन है ये मेरी। इसमें मैं एक चेंज लेके आता हूँ, y में चेंज लेते हैं तो y प्लस डेल्टा y बन जाता है इज इक्वल्स टू x में जब हम चेंज लेके आते हैं तो वो बनता है f of x plus delta x। इसको मैं इक्वेशन नंबर टू कह लेता हूँ। दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करें तो ये बनता है y plus delta y minus y, left hand side से लेफ्ट हैंड साइड सब्ट्रैक्ट हो गई, equals to f of x plus delta x minus f of x। Y से y कैंसिल हो गया लेफ्ट हैंड साइड में तो बचा डेल्टा y, तो यहाँ से हमारे पास इक्वेशन बनी delta y equals to f of x plus delta x minus f of x। अब मैं क्या करता हूँ, इसको डेल्टा x से डिवाइड कर देता हूँ। डिवाइड करने से पहले ये जो हमारे पास इक्वेशन आ रही है delta y equals to f of x plus delta x minus f of x, ये क्या कहलाती है? ये कहलाता है चेंज इन द फंक्शन। दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये क्या कहलाता है? चेंज इन द फंक्शन कहलाता है। अब मैं इसको डेल्टा x से डिवाइड करता हूँ, delta y over delta x is equals to f of x plus delta x minus f of x divided by delta x। अब हम इसको क्या कहेंगे? That is called the average rate of change. Students, limit delta x approaches to zero. अब मैं डेल्टा x को जीरो को अप्रोच करवा रहा हूँ, बिल्कुल माइनर सा चेंज ले रहा हूँ। Delta x approaches to zero का मतलब क्या है? बिल्कुल माइनर चेंज कर रहा हूँ। Delta y over delta x equals to limit delta x approaches to zero f of x plus delta x minus f of x divided by delta x, that is called instantaneous rate of change. Clear? तो यहाँ पे हमारे पास डेफिनेशन बनती है the instantaneous rate of change of dependent variable with respect to the independent variable is called the derivative and the process of finding the derivative is called differentiation. Clear students? अब देखें, मैं इसी को दोबारा देख रहा हूं। हमारे पास फर्स्ट स्टेप क्या था, हमने उसमें चेंज लेके आए थे, y में और x में हम चेंज लेके आए थे, इसको हम कहते हैं ये हमारा स्टेप वन है। फिर हमने इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक है, इसे हम कहेंगे स्टेप टू। फिर हमने इसको डेल्टा x से डिवाइड किया, इसे हम कहेंगे स्टेप थ्री, और एंड पे हमने इस पे लिमिट अप्लाई की, इसे हम क्या कहेंगे, स्टेप फोर कहेंगे। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डिफरेंशिएशन कहते हैं। इससे डेरिवेटिव जो हम फाइंड करते हैं इसको हम ए बी इनिशियो मेथड कहते हैं, या फिर हम इसको First Principle भी कह सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि finding the derivative by definition.
और limit x delta x approaches to zero delta y over delta x equals to, ये हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड जो है इसको हम वाई डैश से रिप्रेजेंट करते हैं और जो हमारे पास राइट साइड है इसे हम एफ डैश ऑफ एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। डिफरेंट साइंटिस्ट ने डेरिवेटिव को डिनोट करने के लिए डिफरेंट नोटेशंस यूज़ की हैं, ये आपके सामने मैंने आपके दिखा दी हैं, आपकी बुक पे भी ये नोटेशंस दी गई हैं, आप वहाँ पे भी देख सकते हैं। तो इसको समझने के लिए डेरिवेटिव को कि हम कैसे डिफरेंट फंक्शंस के डेरिवेटिव फाइंड कर सकते हैं with the help of first principle, तो हम स्टार्ट करते हैं मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स के साथ। आइए हम उसको स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक जो है वो First Principle के रिलेटेड है। First Principle के कुछ क्वेश्चंस हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे। First Principle या फिर हम इसको बाय डेफिनेशन भी कहते हैं, या फिर हम ये भी कहते हैं ए बी इनिशियो मेथड। आपको क्वेश्चन किसी भी तरह से आ सकता है, वो आपको कह सकता है कि solve with the help of first principle, या फिर कह सकता है solve with the help of definition, या फिर आपको ये कह सकता है कि solve by A B initio method. तो तीनों एक ही हैं। इनके हम स्टेप्स को रिकॉल कर लेते हैं। Y is equals to f of x, इसे हम इक्वेशन वन कहते हैं। अब इसका फर्स्ट स्टेप क्या है, हम चेंज को डिस्कस करते हैं। जब वेरिएबल में चेंज आती है, x में चेंज आएगी, तो हम इसको लिखेंगे x प्लस डेल्टा x को हमने इसको डिस्कस किया था, और y इनपुट में चेंज आने की वजह से क्या होगा, आउटपुट में भी चेंज आएगी। तो इसका फर्स्ट स्टेप क्या होगा, हम चेंज लिखेंगे, चेंज आएगा इसमें y plus delta y and f of x plus delta x, इसे हम कह लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। जबकि ये हमारे पास First Principle का क्या है, ये स्टेप वन है, तो हम इसको नाम दे देते हैं स्टेप वन। ये आपने याद भी रखने हैं और इसी तरह से हम क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। ये हमारे पास क्या है जी, स्टेप वन। अब स्टेप टू क्या था जी, याद करें स्टेप टू हमारे पास क्या था जी, क्या था, हमने टू में से वन को क्या किया था, सब्ट्रैक्ट किया था। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सब्ट्रैक्ट इक्वेशन वन फ्रॉम टू, तो ये हो जाएगा जी y plus delta y minus y, left hand side से left hand side, f x plus delta x minus f of x. तो ये क्या है, First Principle का सेकंड स्टेप है। थर्ड स्टेप हम लिखते हैं, उससे पहले हम ये देखते हैं कि y से ये y cancel हो जाएगा, तो ये आ जाएगा जी delta y equals to f of x plus delta x minus f of x. Clear. अब हम बढ़ते हैं थर्ड स्टेप की तरफ। स्टेप थ्री क्या करते हैं जी, स्टेप थ्री में डेल्टा एक्स से डिवाइड करते हैं दोनों साइड पे, तो ये बन जाएगा delta y over delta x equals to f of x plus delta x minus f of x divided by delta x. इसको हमने क्या पढ़ा था, ये क्या है, average rate of change. Very good. अब स्टेप फोर, स्टेप फोर क्या है जी, हम इस पे लिमिट अप्लाई कर देंगे। Limit delta x approaches to zero delta y over delta x equals to limit delta x approaches to zero f of x plus delta x minus f of x divided by delta x. तो ये क्या बन जाएगा, ये इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज हो जाएगा। क्लियर है। और ये दोनों क्या हैं, ये डेरिवेटिव है। हम इसको क्या कहते हैं, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं dy by D x से, और इसको हम एफ डैश ऑफ एक्स से, ये हम पहले पढ़ चुके हैं प्रीवियस लेक्चर में। तो ये दोनों किसको रिप्रेजेंट करते हैं, डेरिवेटिव को, या हम कह सकते हैं कि ये डेरिवेटिव के डेफिनेशन भी है। क्लियर है। तो अब हम मूव करते हैं अपने कुछ क्वेश्चंस पे जिनमें हम First Principle को यूज़ करेंगे। आइए जी स्टूडेंट्स, अब फंक्शन मैं ले रहा हूँ, एक कांस्टेंट फंक्शन है y is equals to c, इसे हम कह लेते हैं इक्वेशन नंबर वन। आप इसको y से रिप्रेजेंट कर लें, f of x से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक ही बात है। अब फर्स्ट स्टेप क्या होगा जी, स्टेप वन, इसमें हमने चेंज लेके आना है। स्टेप वन, हम चेंज को डिस्कस करेंगे, तो हम लिखेंगे y प्लस डेल्टा y, तो ये कांस्टेंट है, ये एज इट इज रहेगा, इसे हम कह लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। तो स्टेप टू हमारा क्या था, हम इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन को। Step two, subtract equation one from equation two, that will be equals to y plus delta y, y plus delta y minus y equals to c minus c, y से y कैंसिल हो जाएगा, delta y equals to c minus c क्या बचेगा, ज़ीरो बच जाएगा। क्लियर। स्टेप थ्री क्या है जी, डेल्टा x से डिवाइड करेंगे। Step three divided by delta x, तो डेल्टा x से डिवाइड करेंगे तो that will be equals to delta y over delta x equals to zero divided by delta x, that is equals to, ये किसके इक्वल रहेगा, ज़ीरो ही रहेगा। ज़ीरो डिवाइडेड बाय समथिंग क्या होता है, ज़ीरो ही होता है। एंड स्टेप फोर क्या करेंगे जी, लिमिट अप्लाई करेंगे। Step four applying limit, applying limit, that will be equals to limit delta x approaches to 0 delta y over delta x, limit delta x approaches to 0, और यहाँ पे क्या है, ज़ीरो है। तो इस पे जब लिमिट अप्लाई होगी ज़ीरो पे तो ये ज़ीरो ही रहेगा और ये हमारे पास क्या बन जाएगा, dy over dx, किसकी नोटेशन है, डेरिवेटिव की, that is equals to zero. तो क्या मतलब है जी, कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या आएगा, वो ज़ीरो आएगा। क्लियर। अब हम वेरिएबल लेते हैं, आइए जी स्टूडेंट्स नेक्स्ट एग्जांपल है जी y is equals to x। अब हमने वेरिएबल लिया है, सेम उसी तरह से स्टेप वन, स्टेप वन क्या है जी, हम इसमें चेंज लाएंगे वेरिएबल में, ये बन जाएगा y plus delta y equals to x plus delta x। Input में चेंज आया है तो आउटपुट में भी चेंज आएगा। स्टेप टू, अब हम इसको इक्वेशन नंबर वन कहेंगे, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर वन है और ये हमारे पास क्या है, इक्वेशन नंबर टू है। क्या करेंगे जी, टू में से वन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ये हमारा स्टेप टू होगा। Step two, subtract equation one from equation two, that will be equals to y plus delta y minus y left hand side से left hand, x plus delta x minus x, x से x कैंसिल, y से y कैंसिल, तो बचा क्या, delta y equals to delta x, ये हमारे पास बच गया। स्टेप थ्री क्या है जी, divided by delta x। Step three divided by delta x. Delta x हम डिवाइड कर रहे हैं, ये बन जाएगा delta y over delta x equals to delta x over delta x. Delta x over delta x क्या बनेगा, वन हो जाएगा। तो हम इसको लिख सकते हैं delta y over delta x equals to one. Clear? Step number four, applying limit. Step four, applying limit. तो ये बनेगा limit delta x approaches to zero, limit delta x approaches to zero, delta y over delta x equals to limit delta x approaches to zero one. तो वन पे वन एक कांस्टेंट है, इस पे लिमिट अप्लाई होगी तो ये वन ही रहेगा और ये हमारे पास क्या बन जाएगा dy over d x. तो हम इसको लिखते हैं dy over d x derivative equals to किसके आ रहा है, वन पे। क्लियर? तो x का डेरिवेटिव क्या आएगा, ये वन आ जाएगा with the help of first principle. Clear? आइए नेक्स्ट पे मूव करते हैं। जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट एग्जांपल है y is equals to x square. अब हम इसको डिस्कस करेंगे x square के लिए, पहले कांस्टेंट के लिए किया, फिर हमने x के लिए किया, अब हम x square के लिए करेंगे। तो सेम उसी तरह से स्टेप वन क्या होगा जी, चेंज इन वेरिएबल आएगा। Step one, y plus delta y, y plus delta y equals to x plus delta x and whole का स्क्वायर एज इट इज़ रहेगा। इसे हम कहेंगे इक्वेशन नंबर टू और ये हमारे पास है इक्वेशन नंबर वन। स्टेप टू क्या है जी, इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन को हमने सब्ट्रैक्ट करना है। स्टेप टू ये अपने साथ साथ ऐसे ही लिखना है। Step two, subtract equation one from equation two. Clear? Left hand side से left hand side, y minus delta y, y plus delta y minus y equals to x plus delta x whole का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर।
क्लियर। अब हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ये y से y कैंसिल हो जाएगा, बचेगा delta y equals to a square plus two a b plus b square minus x square as it is. A plus b whole का स्क्वायर हमने ओपन किया, एक्स स्क्वायर से पॉजिटिव एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, delta y equals to two x delta x plus delta x का स्क्वायर, ये हमारे पास बच गया। Step three divided by delta x, step three divided by delta x, delta x से डिवाइड करेंगे लेफ्ट हैंड साइड को भी राइट हैंड साइड को भी, ये बनेगा delta y over delta x is equals to two x plus delta x plus delta x का square whole divided by delta x. Sorry ये प्लस नहीं है, टू एक्स डेल्टा एक्स है। क्लियर। अब ये अलग अलग डिवाइड हो जाएगा, delta y over delta x equals to two x delta x divided by delta x plus delta x whole का square divided by delta x. Clear. Delta x से डेल्टा एक्स कैंसिल तो बचा क्या, टू एक्स, डेल्टा एक्स से स्क्वायर कैंसिल तो बचा क्या, डेल्टा एक्स। अब हम इसको लिख लेते हैं जी स्टूडेंट्स, ये बन जाएगा delta y over delta x, delta y over delta x equals to two x plus delta x. Clear. अब हम क्या करेंगे जी, स्टेप फोर है हमारा, step four applying limit, applying limit, तो ये हो जाएगा जी limit delta x approaches to zero, limit delta x approaches to zero delta y over delta x equals to limit delta x approaches to zero two x plus limit delta x approaches to zero delta x. इस पे लिमिट अप्लाई होगी तो डेल्टा एक्स है ही नहीं, तो ये two x as it is रह जाएगा। क्लियर। और इस पे जब अप्लाई होगी तो ये क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो हमारे पास लिमिट का आंसर क्या आ रहा है जी, ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये होगा equal d y over d x, d y over d x equals to क्या आएगा, टू एक्स आएगा। और इस पर जब लिमिट अप्लाई हुई है तो हम यहाँ पे लिखेंगे ये किसके इक्वल है, d y over d x के। क्लियर है। एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव हमारे पास क्या आया है, टू एक्स। स्टूडेंट्स हमने स्टार्ट किया था y is equals to c से, कांस्टेंट से, फिर हमने वेरिएबल लिया x की पावर वन, वो भी हमने इजीली सॉल्व कर लिया। फिर हमने x की पावर बढ़ाई और हमने टू पे ले आए, वो भी हमने जस्ट स्क्वायर ओपन किया, सॉल्व हो गया। अगर x क्यूब हो तो हम क्यूब ओपन करेंगे, सॉल्व हो जाएगा। x पावर फोर हो तो उम्मीद है वो भी आप कर लेंगे, लेकिन अगर x पावर ट्वेंटी हो जाए।
या x power fifty, hundred, two hundred, तब आप क्या करेंगे, या x की पावर माइनस टू हंड्रेड हो जाए, वन बाय थ्री हो जाए, वन बाय सेवन हो जाए, तो आप क्या करेंगे, उसको आप कैसे सॉल्व करेंगे? कोई आंसर नहीं है। चलिए मैं आपको समझाता हूँ, लेकिन उसको समझाने से पहले हम एक चीज़ रिकॉल करते हैं, और वो क्या है, वो है हमारे पास बाइनोमियल थ्योरम। बाइनोमियल थ्योरम दो टर्म्स पे लगता है, वन प्लस एक्स, हम इसको पढ़ भी चुके हैं फर्स्ट ईयर में, आप इसको वहाँ पे रिकॉल भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जस्ट आपको इसकी एक्सपेंशन बता रहा हूँ। First term as it is one plus n x से मल्टीप्लाई हो जाएगा, एन एक्स प्लस फिर third term n into n minus one divided by two factorial x square plus up to so on x power n. इसको आपने याद रखना है, ये अब हमने बार बार यूज़ करना है इसको, इसलिए अच्छे से याद कर लें। अब ये कब यूज़ होगा, जब n क्या होगा, n पे क्या कंडीशन है, n पे यहाँ पे कंडीशन है when n is a positive integer. कब यूज होगा, when n is a positive integer. तो जब n other than positive integer होगा तो क्या होगा, तो कोई फर्क नहीं है, सिर्फ एक छोटा सा फर्क है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ लास्ट टर्म नहीं आएगी, तो ये हमारा थ्योरम यूज हो जाएगा, यही वैल्यूज यूज होंगी, सारी बातें यही हैं। फ़र्क क्या है, जब x पावर n है तो आपने क्या लिखनी है, n जब पॉजिटिव इंटीजर है तो लास्ट टर्म लिखनी है, और जब n other than positive integer है तो क्या करना है आपने, अप टू सोन, ये इसकी कोई लास्ट टर्म नहीं होगी। क्लियर है, बाइनोमियल थ्योरम याद हो गया। अब इसको हमने बार बार यूज करना है। आइए हम इसकी एग्जांपल करते हैं। जी स्टूडेंट्स, एग्जांपल हम ले रहे हैं y is equals to x power n, और इसको हम क्या लेते हैं, ये हमारे पास क्या है, इक्वेशन नंबर वन है, और इस पर कंडीशन है n is a positive integer, n is a positive integer. Clear. Step number one क्या है जी, स्टेप नंबर वन इसमें चेंज आएगा। Step one that will be equals to y plus delta y, y plus delta y equals to x plus delta x whole power n, और इसे हम क्या कहेंगे, ये हमारे पास क्या है, इक्वेशन नंबर टू है। Step two, subtract, step two subtract equation one from equation two, that will be equals to y plus delta y, y plus delta y minus y equation one वाला equals to x plus delta x whole power n minus x power n. Left hand side से लेफ्ट हैंड साइड सब्ट्रैक्ट होगी, राइट हैंड साइड से राइट हैंड साइड, ये कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा डेल्टा वाई इक्वल्स टू। अब अगर हमें इस पे बाइनोमियल थ्योरम लगाना है तो हम इसको क्या बनाएं, वन प्लस एक्स बनाएं, यहाँ पे वन बनाएं, तो यहाँ से हम एक्स कॉमन ले लेते हैं, यहाँ पे वन बच जाएगा प्लस डेल्टा एक्स, क्योंकि इसमें एक्स नहीं है तो एक्स यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा एंड होल पावर क्या आ जाएगी, एन आ जाएगी, minus x power n as it is रहेगा। क्लियर? ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो पावर अलग अलग अप्लाई हो जाएगी। Delta y equals to x power n into one plus delta x over x whole power n minus x power n. अब दोनों में क्या कॉमन है, एक्स पावर एन कॉमन है तो हम इसको कॉमन ले लेते हैं। Delta y equals to x power n अंदर बचा one plus delta x over x whole power n minus one. Clear है? इन स्टेप्स को बड़ी एहतियात से आपने करना है। अब इस पे हम क्या लगाएंगे, बाइनोमियल थ्योरम अप्लाई करेंगे। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं applying binomial theorem, applying binomial theorem. Power क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है तो लास्ट टर्म लिखेंगे हम। That will be equals to delta y x power n, ये ब्रैकेट एज इट इज इस पे लग रहा है, वन प्लस पावर मल्टीप्लाई हो जाएगी n into delta x over x plus n into n minus one divided by two factorial delta x over x whole का square plus up to so on three dots. Second term क्या थी, डेल्टा एक्स ओवर एक्स थी, delta x over x whole power क्या आ जाएगी, एन। ये हमारे पास इस पे बाइनोमियल थ्योरम लग गया, फिर माइनस एज इट इज और ये वन एज इट इज और ब्रैकेट क्लोज। क्लियर? ये वन और ये वन, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है तो कैंसिल हो जाएंगे, ये वन और ये वन कैंसिल हो गए, तो ये हमारे पास इक्वल आएगा delta y equals to x power n as it is into n delta x over x plus n into n minus one divided by two factorial delta x over x, इसका भी स्क्वायर और इसका भी square plus up to so on delta x over x delta x power n divided by x power n. Clear? और यहाँ पे हमारे पास क्या होगी, ब्रैकेट क्लोज हो जाएगी। अब सब में डेल्टा एक्स आ रहा है तो हम डेल्टा एक्स को कॉमन ले लेते हैं। Delta y is equals to x power n delta x, क्या बचेगा n over x plus n into n minus one divided by two factorial, एक डेल्टा एक्स कॉमन चला गया, x square plus up to so on delta x एक कॉमन चला गया है तो एन माइनस वन बच जाएगा, x power n as it is. Clear? Delta x common लेने की वजह क्या है, ताकि जब हम डेल्टा एक्स से डिवाइड करें तो ये कैंसिल आउट हो चुके। तो स्टेप थ्री हमारे पास क्या था, step three divided by divided by delta x, delta x से डिवाइड करते हैं जी, that will be equals to delta y over delta x, delta y over delta x equals to x power n delta x divided by delta x, ये मल्टीप्लाई हो रहा है n over x plus n into n minus one divided by two factorial delta x over x square plus up to so on delta x whole power n minus one divided by x power n and bracket close. Clear? अब ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, बचेगा क्या, delta y over delta x equals to x power n into n over x plus n into n minus one divided by two factorial delta x over x square plus up to so on delta x power n minus one divided by x power n. Clear? Simplify हो गया। अब step four, applying limit, applying limit, that will be equals to limit delta x approaches to 0 delta y over delta x equals to limit delta x approaches to zero x power n into n over x plus n into n minus one divided by two factorial delta x over x square plus up to so on delta x whole power n minus one over x power n. Clear? अब जब लिमिट अप्लाई होगी तो ये बनेगा dy over dx, x power n as it is, क्योंकि इसमें डेल्टा x नहीं है, n over x delta x नहीं है, तो ये क्या बचेगा, n over x ही रहेगा, प्लस इस पे जब लिमिट अप्लाई होगी तो डेल्टा x zero को अप्रोच करेगा, तो ये सारी वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो, प्लस नेक्स्ट वाली भी zero, plus up to so on last वाली भी क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। क्लियर है? अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, that will be equals to, इसको मैं लिख सकता हूँ n x power n divided by x. Clear? इस x की पावर क्या है, वन, और इसकी पावर क्या है, n, तो ये ऊपर जाएगा तो पावर क्या हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी, तो इसे हम लिख सकते हैं n x power n x power minus one. Base same हो तो पावर क्या होती हैं, ऐड, तो ये क्या हो जाएगा, इसको हम लिखेंगे d y by d x, d y by d x equals to n x power n minus one. तो ये क्या है, इसका डेरिवेटिव है, और साथ कंडीशन क्या है, where n is a positive integer, n is a positive integer. Clear? अब हम डिस्कस करते हैं कि जब n पॉजिटिव इंटीजर नहीं होगा तो हम क्या करेंगे। आइए जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है जी y is equals to x power n, y equals to x power n, इसको हम क्या कहेंगे, इक्वेशन नंबर वन। अब यहाँ पे कंडीशन क्या है, where n is not a positive integer. पहले हमने किसके लिए डिस्कस किया, when n is a positive integer, और अब क्या है, when n is not a positive integer. तो सेम उसी तरह से स्टेप वन क्या होगा जी, हम इसमें चेंज लेके आएंगे, ये बनेगा y plus delta y, output में चेंज आ रहा है y plus delta y equals to x plus delta x whole power n।
Clear? याद रखना है n पॉजिटिव इंटीजर नहीं है। सेम उसी तरह से जी ये हमारे पास हो जाएगी क्वेश्चन नंबर, हम इसको टू कह देंगे। Step two, step two, subtract equation one from two, that will be equals to y plus delta y, y plus delta y minus y, x plus delta x whole power n minus x power n. Clear? Y से y कैंसिल हो जाएगा, delta y is equals to, इसमें से x कॉमन ले लेते हैं, x into one plus delta x over x and सारे की पावर क्या हो जाएगी, n minus x power n। यहाँ से वन आ गया, यहाँ पे क्योंकि x नहीं था तो x हमने क्या किया, डिवाइड कर दिया। अलग अलग पावर अप्लाई हो जाएगी, delta y equals to x power n into one plus delta x over x whole power n minus x power n। दोनों में क्या कॉमन है, x पावर n। ये बनेगा delta y equals to x power n one plus delta x over x whole power n minus one. Clear? अब हम क्या करेंगे, बाइनोमियल थ्योरम अप्लाई करेंगे। आइए, अप्लाइंग बाइनोमियल थ्योरम, ये बन जाएगा जी delta y equals to x power n into one plus n delta x over x plus n into n minus one divided by two factorial delta x over x whole का square plus up to so on. मैंने क्या बताया था आपको कि आपने क्या करना है, जब पावर पॉजिटिव इंटीजर होगी तो लास्ट टर्म लिखनी है। अब पावर पॉजिटिव इंटीजर नहीं है तो यहाँ पे हम लास्ट टर्म नहीं लिखेंगे। फ़र्क समझ आ गया, याद रखें इसको। फिर माइनस वन जो हमारे पास बच रहा था एंड ब्रैकेट क्लोज। क्लियर?
इसको हम लिख लेंगे delta y equals to x power n into ये प्लस वन ये माइनस वन कैंसिल आउट हो जाएगा, n delta x over x plus n into n minus one divided by two factorial delta x over x delta x का स्क्वायर एक्स का square plus up to so on as it is चलता जाएगा। क्लियर? अब स्टेप थ्री, बल्कि डेल्टा एक्स हम इसमें से कॉमन ले लेते हैं ताकि इजी रहे हमारे लिए। Delta y equals to x power n, delta x common ले रहे हैं, ये बचेगा n over x plus n into n minus one divided by two factorial delta x over x square, क्योंकि एक डेल्टा एक्स कॉमन आ चुका है, आगे इसमें क्यूब होगा, पावर फोर होगी, तो वहाँ से भी हमें मिल जाएगा। अब हम स्टेप थ्री पे जा रहे हैं। Step three divided by divided by delta x, delta x से डिवाइड करेंगे, that will be equals to delta y over delta x equals to x power n delta x over delta x into n over x plus n into n minus 1 divided by 2 factorial delta x over x square plus up to so on. Delta x से डेल्टा x कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा delta y over delta x equals to x power n n over x plus n into n minus 1 divided by 2 factorial delta x over x square plus up to so on. Clear? अब फोर्थ स्टेप आता है, आइए फोर्थ स्टेप पे मूव करते हैं। जी student, step number four, applying limit. Step four, applying limit, that will be equals to limit delta x approaches to 0 delta y over delta x equals to limit delta x approaches to 0 x power n n over x plus n into n minus 1 divided by 2 factorial delta x over x square plus up to so on. Clear? Limit जब अप्लाई होगी तो ये बनेगा dy over dx equals to x power n as it is आ जाएगा, n over x भी एज इट इज़ आएगा, प्लस बाकी सारी टर्म ज़ीरो हो जाएंगी, क्योंकि जैसे जैसे डेल्टा x ज़ीरो को अप्रोच करेगा तो मल्टीप्लाई होने के बाद सारी की सारी टर्म्स क्या हो जाएंगी, ज़ीरो हो जाएंगी। That will be equals to dy over dx x power n n over x। इसको हम लिख सकते हैं x power n n over x, या फिर हम इसको कह सकते हैं n x power n and x power minus one. Base same हो तो पावर्स क्या होती हैं, ऐड होती हैं। तो that will be equals to d y over d x, d y over d x equals to n into x power n minus one, और यहाँ पे कंडीशन क्या है, where n is not a positive integer. Clear students? Students उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा आज का ये लेक्चर समझ में आया होगा। आज का ये लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। आपने इसको अच्छे से याद करना है क्योंकि ये हमारे पास एक्सरसाइज में बार-बार यूज़ होंगे चीज़ें। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।